Hello Dosto, आज जो है हम एफसी Foundation Course का जो है इंग्लिश सब्जेक्ट देखने जा रहे हैं, जिसका नाम इंग्लिश एंड कम्युनिकेशन स्किल्स के नाम से जो है आपके सिलेबस में है। अब इसका नाम इंग्लिश एंड कम्युनिकेशन स्किल्स क्यों है? क्योंकि इस ओवरऑल सब्जेक्ट में जो है आपके टोटल जो है तीन यूनिट्स हैं, जिसमें से दो यूनिट्स जो हैं आपके इंग्लिश के रहेंगे और एक यूनिट जो है आपका किसका रहेगा, that will be for the communication. अब इसमें से दो यूनिट्स में से एक यूनिट जो है आज हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जिसमें चार चैप्टर्स हैं, फोर चैप्टर्स आर देयर। पहला जो है एक्सप्रेस, ये एक पोयम है जो कि नेचर पे बेस्ड है। Then world is too much with us, ये भी अगेन एक पोयम है। Then third the my financial career, ये एक फनी स्टोरी है जिसको हमें समझने में बहुत मजा आने वाला है। And fourth is the running for government governor. Okay, again this is one of the, हम स्टोरी बेस्ड ही कह सकते हैं, बेस्ड ऑन द पॉलिटिक्स पे जो है एक छोटी सी ड्रामेटिक स्टोरी है। ठीक है, तो आज जो है हम बात करेंगे यहाँ पे द एक्सप्रेस की ओनली, और हम इन चारों चैप्टर्स को कंप्लीट करेंगे क्योंकि क्वेश्चंस जो है आपसे एमसीक्यू बेस्ड जो है क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। ओके, तो starting with the chapter number one, जिसमें हमारी पोएम है द एक्सप्रेस, जो कि बाय Stephen Spender के द्वारा लिखी गई है। अब आते हैं हम हमारी पोयम पे, the Express by Stephen Spender. Stephen Spender के द्वारा एक्सप्रेस नाम की पोयम लिखी गई है, जो कि ट्रेन की आ, हम कह सकते हैं खूबसूरती के ऊपर, ट्रेन के पावर के ऊपर जो है उन्होंने बहुत ब्यूटीफुली जो है पोयम फॉर्म में उसको डिस्क्राइब किया है। ठीक है, तो हम क्या करते हैं, पोयम पूरी हमारे सामने है बट हम उसको जो है समराइज करेंगे, तो हम दो दो तीन तीन लाइन लेकर जो है उसको समझते हैं ताकि जो है हम बेटर लेवल पे उसको समझ पाए। और उसके बाद जैसे कि आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आने वाले हैं तो हम कुछ क्वेश्चंस सॉल्व कर लेंगे ताकि जो है हमारा कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाए कि यस, यदि हमें पोयम समझ में आ गई है तो हम इसके क्वेश्चंस भी अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं with the poem the Express Stephen Spender, जो कि ट्रेन के बारे में, उसकी खूबसूरती के बारे में बताते हैं। तो पढ़ें यदि हम, the poem the Express by Stephen Spender depicts the beauty and majesty of an express train. एक ट्रेन की क्या खूबसूरती होती है उसको ये बयां कर रहे हैं। The poem is quite interesting because the poet generally choose the objects of nature to write poetry on them, but Stephen Spender finds beauty in mechanical objects like train. Usually ऐसा देखा जाता है कि जो पोएट्स पोएम लिख रहे हैं तो वो नेचुरल ऑब्जेक्ट्स लेते हैं यदि उनको पोएम लिखना है तो, बट ये जो है Stephen Spender, इन्होंने क्या किया है, मैकेनिकल ऑब्जेक्ट जैसे कि ट्रेन है उसके बारे में जो है इन्होंने बहुत ही ब्यूटीफुल वे में डिजाइन की है poem. The poet celebrates the power and the majesty of a train journey. और एक ट्रेन जर्नी की, की क्या खूबसूरती होती है या क्या पावर होता है वो उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है, है ना। तो ये हमें शॉर्ट में एक क्राइटेरिया मिल गया कि पोयम जो है किस बारे में है और ये हमें क्या सिखाना चाहती है। आइए स्टार्ट करते हैं हम हमारी पोयम। तो सबसे पहले पोयम की तीन लाइनें हमें दी हुई है। After the first powerful plain manifesto, the black statement of piston, without more fuss but gliding like a queen she leaves the station. अब कितनी खूबसूरती से उन्होंने लिखा है कि सबसे पहला प्लेन मैनिफेस्टो के साथ, यानी एक सिंपल अनाउंसमेंट हम कह सकते हैं मैनिफेस्टो से, यहाँ पे जो उसका तात्पर्य निकल रहा है, वैसे मैनिफेस्टो का मतलब रिटर्न स्टेटमेंट होता है, ठीक है। तो एक सिंपल से अनाउंसमेंट के साथ जो है जर्नी अपनी शुरू करती है। The black statement of piston, piston का मतलब होता है कि जो वॉल्व वगैरह जो ट्रेन में लगे रहते हैं, जिससे हीट एनर्जी जो है मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है, तो उसी को ये बोल रहे हैं कि the black statement of piston without more fuss, यानी बिना किसी ज्यादा हलचल के जो है, फस का मतलब होता है हलचल, बिना ज्यादा हलचल के जो है वो जस्ट ब्लैक पिस्टन जिससे धुआँ निकलता है उससे वो निकलती है। But gliding like a queen, वो क्वीन की तरह जो है लहराती हुई, यानी रानियों की तरह वो लहराती हुई, she leaves the station, वो अपना स्टेशन जो है छोड़ती है, ठीक है। अब यहाँ पे इसको यदि हम एक बार फिर से समराइज करें, the poet says that after the first powerful manifesto, यानी after the first announcement is made, the black statement of piston, जैसे कि हमने बात करी जो उसके वल्व की जिससे धुआँ निकलता है, the express train leaves the station like a queen, वो एक क्वीन की तरह, रानियों की तरह जो है स्टेशन छोड़ती है, lacking any interest in the surroundings, बाकी चीजों को छोड़ के। The poet thus imagine the train to be royal, यहाँ पे पोएट जो है ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ट्रेन जो है कितनी रॉयल है, जैसे कि उन्होंने उसको इंटरप्रेट किया है कि ट्रेन जो है एक क्वीन की तरह, रानी की तरह जो है स्टेशन को छोड़ती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Without bowing and with restrained unconcern, बिना सर झुकाए और बिना किसी चिंता के, she passes the house which humbly crowd outside, और वो घरों से होते हुए गुजरती है जो क्राउड यानी जो भीड़ जो है बहुत विनम्र तरीके से वहाँ पर है। The gas work and at last the heavy page, वो कहाँ से गुजरती हुई है, जो गैस वर्क यानी जो फैक्ट्रीज वगैरह है वहाँ से होकर गुजर रही है। At last the heavy page of death, और लास्ट में जो है जो डेथ uh, की प्लेस होती है जिसे हम कहते हैं समाधि स्थल, वहाँ पर वो होके गुजरती है। Printed by the gravy stones, grave stones in the cemetery, और जहाँ पर जो है जैसे सिमेट्री जो ग्रेवयार्ड बना हुआ होता है वहाँ पे लोगों को दफनाया जाता है और उसके ऊपर जो है उसका नाम लिखा हुआ रहता है। यहाँ पे यही बताया है कि वो फैक्ट्रियों से गुजरती हुई जो है समाधि स्थल पर पहुँचती है, वहाँ से गुजरती है जहाँ पे लोगों के नाम जो है प्रिंटेड हैं एट द सिमेट्री यानी समाधि स्थल पर। ठीक है, इसको समराइज वे में देख लेते हैं। द ट्रेन नाइदर बॉस, ना वो झुकती है बिफोर एनीवन और नॉर हैज एनी रेस्ट्रिक्शन, और ना किसी रेस्ट्रिक्शन में रहती है। The train passes the house which seems to be humbly crowded on both side, और ट्रेन जो है घरों के पास से होके गुजरती है जो कि बहुत ही विनम्र तरीके से अपनी जगह पर खड़े हैं। ठीक है, कितनी अच्छे से बता रहे हैं वो खूबसूरती से। The train crosses the gas work, train cross करती है गैस वर्क, जहाँ पे जो फैक्ट्री जहाँ पे कोल जो है हीट एनर्जी में कन्वर्ट होता है उसी को ही बोलते हैं gas work. And also the cemetery, और वो जो है फिर ग्रेवयार्ड की बात हो रही है यहाँ पे, समाधि स्थल की, where the heavy page of death is printed on gravestone, जहाँ पे पत्थर पे उस पर्सन का नाम लिख लिया जाता है जिसे दफनाया गया है। तो इस तरीके से वो ट्रेन के बारे में बता रहे हैं। आइए नेक्स्ट लाइंस पे आते हैं। Beyond the town there lies the open country. Town से होते हुए गुजरते वो एक बड़ी कंट्री की तरफ गुजरती है। विद गैदरिंग स्पीड, जहाँ पे वो अपनी स्पीड को बढ़ाती है। शी एक्वायर्स मिस्ट्री, और जहाँ पे जो है एक रहस्यमय चीजें जो है पोएट के लिए जो है एक रहस्य वाली बात हो जाती है। ठीक है, the luminous self possession of ships on the ocean, और ऐसा प्रतीत होता है कि समुद्र में जैसे जो है एक हल्की सी लाइट जो है या रोशनी जो है हम कह सकते हैं दिख रही है। Okay, let us see. After reaching an open country, open country में पहुँचने के बाद that is beyond the town, town से कई परे, the train speeds up, train speed बढ़ाती है, becomes mystery for the poet, और पोएट के लिए ये जो है एक रहस्यमय बात हो जाती है। The train now seems to be ship in the ocean, और ट्रेन ऐसे प्रतीत होती है कि जो वो समुद्र में चल रही हो, which is self possessed and is shining, और जो जो है ल्यूमिनस का मतलब है सेल्फ पोसेशन, यानी वो खुद में ही चमकने वाली दिखती है। ठीक है, आते हैं नेक्स्ट पे। It is now she begins to sing, और अब जो है वो अपना गाना शुरू करती है। एट फर्स्ट क्वाइट लो, वो धीरे से uh, अपना uh, आवाज शुरू करती है। देन लाउड, धीरे धीरे आपस उसके सॉन्ग की आवाज जो है बढ़ती है। And at last with a jazzy madness, यानी एक पागलपन की तरह जो है वो गाना गाती है। यानी यहाँ पे इसके गाने की बात यदि हम करें तो इन्होंने उसकी तुलना जो है उसकी विस्लिंग से की है। जब ट्रेन चलती है तो हम देखते हैं ना वो सीटी बजाती है, तो वो और जो ट्रेन की आवाज रहती है जो चल रही है उस समय जो म्यूजिक आती है, है ना, तो वो उसको ये बोलती है कि अब जो है ये अपना गाना शुरू करती है। पहले तो धीरे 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 उसका गाना चलता है, जब हम देखते हैं ट्रेन धीरे चलती है तो लो म्यूजिक आती है, फिर धीरे धीरे लाउड विद जेजी मैडनेस, यानी जैज जो है एक तरीके का अमेरिकन टाइप ऑफ म्यूजिक है, तो वो उसी से ही कंपेयर कर रहे हैं कि जिसमें वो एक पागलपन में हो जाती है। The song of her whistle, और यहाँ पे जो उसकी विसल का सॉन्ग है, जो उसकी सीटी का सॉन्ग है, मतलब उसको विसल को जो है वो कंपेयर कर रहे हैं सॉन्ग के साथ। स्क्रीमिंग एट कर्व्स, जहाँ कर्व्स होते हैं, घुमाव होते हैं, या फिर जहाँ टनल्स होते हैं, of deafening tunnels breaks innumerable bolts में जो है इसकी आवाज से जो है वो सॉन्ग जो है प्रतीत होता है, है ना। उसकी विसल सुनाई देती है जब वो कर्व से होके गुजरती है, जब बोल्ट से वो टच होती है, जब ब्रेक से होती है, तो जो है ये दिखाई पड़ता है। The train now begins to sing quite first quite low then loud, पहले धीरे फिर जो है तेज आवाज में वो गाना गाती है। The horn train is sometimes low in noise, और जो उसकी हॉर्न रहती है, विसल रहती है, वो पहले तो नॉइस में धीरे रहती है, but sometimes it's quite high, ultimately it seems to be mad, और कभी-कभी इतनी ज्यादा हो जाती है कि वो एक मैडनेस की तरह दिखती है। Okay, the sound of a train horn which is heard in curves and tunnels, और ये आवाज जो है हमें कर्व्स और टनल्स में ज्यादा सुनाई देती है, है ना। The sound of its brake shows the joy of its tyres, और जो इसकी आवाज है इसके ब्रेक्स की या क्या, तो वो जो है shows the joy of its tyres की उसके टायर्स जो है कैसे ये बॉल्ट्स को उससे कनेक्ट किया है, बॉल्ट्स से कनेक्टेड रहते हैं उसके टायर्स, तो जो है किस तरीके से वो उसकी खूबसूरती को बयां कर रहे हैं। ठीक है, बढ़ते हैं आगे। And always light aerial underneath goes the eight metre of her wheels, और ये जो है बहुत ही हल्की हवाई हम कह सकते हैं aerial, goes लाई metre of her wheels, और अपनी व्हील्स से होकर गुजर रही है। यहाँ पे एक और चीज है, आप जब हम ट्रेन के बारे में पढ़ रहे हैं हमने देखा उसके लिए लिखा था she word, यहाँ पे आया है हर। तो कभी भी जो है, अ, ऐसे ऑब्जेक्ट्स जिसको हम डिफाइन नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन, अ, यदि हमें उसके बारे में बताना है तो हम शी से जो है उसको डिनोट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो है वो शी से ट्रेन को डिनोट किया जा रहा है। Okay, steaming through metal landscape on her lines, और, और जो उसकी भाप निकल रही है through the landscape on her lines, she plunges new areas of wild happiness where she speeds through up strange shapes, जहां पे वो अलग-अलग शेप से होके गुजर रही है, ब्रॉड कर्व्स, अलग-अलग कर्व्स ले रही है, and parallel clean like a steel of guns, और जो उसकी पटरी है वो ऐसे प्रतीत होती है जैसे गन में जो स्टील होती है। ठीक है, पढ़ लेते हैं इसको भी। The poet says that while running on the rails and crossing the landscape, जब ट्रेन जो है, अ, चल रही है और लैंडस्केप को क्रॉस कर रही है, it, uh, train explores and enjoy new eras of wild happiness. अलग ही खूबसूरती में जो है ट्रेन चली गई है। In such eras the train, uh, the speed of the train makes strange shape, और इस पर्टिकुलर समय में ट्रेन जो है अलग-अलग शेप्स ले रही है, ब्रॉड कर्व्स ले रही है, एंड, uh, ऑल्सो पैरेलल क्वीन यानी जो पटरी है उससे रिलेटेड बात है, which never meet, जो कभी आपस में नहीं मिलती हैं, which looks like a steel from guns, जैसे गन्स में स्टील दिखती है वैसे ही वो पटरियों की तुलना कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब बढ़ते हैं हम आगे। At last further than Edinburgh और Rome, beyond the crest of the world she reaches night. अब वो एडिनबर्ग यानी ये दो, अ, नाम हैं कंट्री के, वहाँ से जो है एडिनबर्ग रोम से गुजरते हुए जो है वो कंट्री के क्रेस्ट पर यानी टॉप ऑफ द वर्ल्ड पे चली जाती है। She reaches at night, रात के समय में, where only a low streamline brightness, जहाँ पे एक हल्की सी रोशनी दिखाई देती है, किसकी, of phosphorus of a Tossal hill is white, हल्की सी सफेद रोशनी फॉस्फोरस की तरह दिखाई देती है। अ like a comet through flames, और जैसे कि कॉमेट थ्रू फ्लेम्स यानी उसके जो फ्लेम्स हैं वो कॉमेट के जैसे दिखाई देते हैं। कॉमेट का मतलब होता है एक तरीके का स्टार हम कह सकते हैं, ठीक है। विच मूव्स एंट्रेंस्ड, और रात के समय जो है वो वहाँ पे घूमती है। Finally the train crosses Edinburgh, Rome and even the crest of the world, मतलब पोएट को लगता है वो और आगे निकल गई है वर्ल्ड के एकदम टॉप पे। ये पोएट की इमेजिनेशन है। The night appears low streamline brightness, और रात कैसे प्रतीत हो रही है उस समय कि हल्की सी ब्राइटनेस जो प्रो-, जैसे फॉस्फोरस की दिखती है वैसे ही is visible in train engine, train के इंजन में दिखती है, which makes it look like a comet, और उससे जो है वो कैसे दिखती है, कॉम्बैट की तरह दिखती है, कि स्टार की तरह दिखती है, ठीक है। Yes, wrapped in her music, no bird songs, no nor bough breaking with honey birds shall ever equal. अब उन्होंने यहाँ पे लास्ट में उसका कंपैरिजन जो है नेचर के साथ किया है कि जो ट्रेन की म्यूजिक है, जो ट्रेन की विजल है, वो किसी बर्ड के सॉन्ग के बराबर भी नहीं हो सकती, वो इतनी खूबसूरत है, और न ही वो हनी बर्ड जो टहनियों पे बैठी है, है ना, हनी बर्ड का मतलब होता है मधुमक्खियाँ जो टहनी को तोड़ रही हैं ना, उसकी बराबर हो सकती हैं, शैल एवर बी इक्वल। जैसे कि the final line is a direct attack on traditional thought return back to nature, उन्होंने नेचर के बारे में से इसको कंपेयर किया है। According to the poet, the song whistle of the train are better than that of birds and honey birds उन्होंने उसका कंपैरिजन किया है किससे? बर्ड से, और जो गाना वो गाती हैं, और हनी बर्ड से जो मधुमक्खियाँ जो टहनी पर बैठी हैं, विच ब्रेक the बॉ, यानी उसकी टहनी पे बैठी हैं, शैल कभी भी वो इक्वल नहीं हो सकते, वो ट्रेन उन्हें इतनी खूबसूरत लग रही है। तो बहुत ही खूबसूरत हम कह सकते हैं ये पोयम है जो कि एक ट्रेन की ब्यूटी के बारे में बता रहा है। पोएट की इमेजिनेशन आप देखो कि वो किस तरीके से जो है ट्रेन को प्रस्तुत कर रहा है। तो इसको जो है यदि हम समराइज करें तो the poem portraits the exhilarating and powerful journey of a train, यानी एक खुशी uh, की बात हम कहें या एक जर्नी, ट्रेन की जर्नी का क्या पावर होता है उसको उन्होंने ब्यूटीफुली एक्सप्लेन किया है। हाईलाइटिंग इट्स ग्रेस, उस uh, की उसका क्या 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 चीजें उसमें बहुत अच्छी हैं, speed and the emotion it evokes as it's travel through different landscape, और जब वो अलग-अलग जगहों से होके गुजर रही है तो अलग-अलग इमोशंस को उन्होंने डिस्क्राइब किया है। And creates a symphony of motion, और एक तरीके से उन्होंने सिम्फोनी क्रिएट किया। तो this is the summarise form. और अब हमने पोयम देख ली जहाँ पे ट्रेन को जो है अलग-अलग लेवल से कंपैरिजन किया है। अब इसी पे बेस्ड जो है हम एमसीक्यू सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि हमें पोयम अच्छे से समझ में आई है कि नहीं आई है। ठीक है, आपको क्या करना है, जब हम एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, तो आप आंसर सुनने के पहले क्या कर लेंगे, आप आपका आंसर टिक कर लीजिए पॉज करके, ताकि जो है आपको पोयम बेहतर समझ में आई कि नहीं, जब आप आंसर टिक कर लेंगे और उसको फिर आप मैच करिए, यदि आपने समझ लिया है यानी आपने आंसर जो है सही टिक किया होगा। तो इस तरीके से आप आपकी टेस्ट एंड ट्रायलिंग भी कर सकते हैं। ठीक है, multiple choice question, what is the plain manifesto according to the poet. अब पोएट के अकॉर्डिंग प्लेन मैनिफेस्टो का मतलब क्या होता है, तो हमने पहली लाइन में ये देखा था कि प्लेन मैनिफेस्टो का मतलब एक सिंपल से अनाउंसमेंट के साथ जो है वो अपनी जर्नी को स्टार्ट करती है ना, सिंपल साउंड के साथ जो ट्रेन की म्यूजिक होती है। तो यहाँ पे जो है यदि हम बात करें the steam, sound of a steam engine, sound of a piston of the train, sound of the whistle and sound of the steam of the train. Okay, तो जो है ऑप्शन थ्री हमारा सही है, उसकी छोटी सी विसल के साथ जो है ट्रेन अपनी जर्नी जो है स्टार्ट करती है। Then what is the black statement of piston? Black statement of piston क्या होता है, तो जहाँ पे हमने देखा था कि एक ऐसा वॉल्व या फिर नट बोल्ट जहाँ से जो है धुआँ निकलता है, या फिर हम उसको कह सकते हैं जहाँ से हीट एनर्जी जो है मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट होती है। तो अकॉर्डिंग टू the poet वो क्या है, तो ब्लैक स्टेटमेंट ऑफ पिस्टन्स का मतलब क्या है हमें ये बताना है। तो कलर ऑफ पिस्टन की बात की क्या उन्होंने, स्पीड ऑफ पिस्टन की बात की कि साउंड ऑफ पिस्टन की smooth movement of the piston without any noise. हमने नॉइस हमने ये देखा था कि बिना फर्स्ट के, विदाउट फर्स्ट के यानी बिना हलचल के जो है ट्रेन अपनी जर्नी जो है शुरू करती है। तो यहाँ पे जो है black statement of statement of piston यानी एक स्मूथ मूवमेंट से जो है उसने अपनी जर्नी चालू की बिना ज्यादा हलचल के।
फिर third, the glide of the train is compare to the, जो ट्रेन की ग्लाइड है उसको किससे कंपेयर किया गया है? Walk of a queen, movement of a ship, movement of a plane की मूवमेंट ऑफ अ बस। तो ट्रेन जो है ग्लाइडिंग वे में निकल रही है एज अ क्वीन, लहराते हुए, तो ऑप्शन ए जो है आपका सही होगा। ठीक है, अब आते हैं फोर्थ नंबर पे। How does the train moves ahead? Train कैसे आगे बढ़ती है? It moves smoothly, it moves ahead without bowing to anyone and showing any concern, it moves ahead whistling very loudly, it moves ahead making a lot of. तो ट्रेन कैसे गुजरती है? वो बिना किसी के आगे झुके हुए और बिना किसी चिंता के, बिना किसी कंसर्न के जो है वो आगे बढ़ती है। So option second is the correct. Then how do the houses appear when the train passes through them? हमने ये देखा था कि घर, बहुत सारे घरों से होके गुजरती है ट्रेन, जो कि बहुत ही विनम्रता से वहां पर खड़े हैं। तो अब देखते हैं यहाँ पे उन्होंने house appear, how does the house appear, house कैसे उन्होंने बताया कि हाउस का महत्व क्या बताया है। थ्रू देम मॉडेस्ट हैं, इंडिफरेंट है, bowing to the train, train के सामने झुक रहे थे क्या वो हाउस? नहीं। सो रहे थे? नहीं। इंडिफरेंट थे? नहीं। मॉडेस्ट थे वो, यानी विनम्रता से, हम्बली वहां पे वर्ड यूज किया गया था, बहुत ही विनम्र तरीके से वो वहां पर थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। What is the heavy page of death? Heavy page of death को उन्होंने किससे कंपैरिजन किया है? ठीक है, सबसे पहले gas work, cremation ground, back of the church की सिमेट्री। तो हमने देखा था ग्रेवयार्ड से उन्होंने कंपैरिजन किया था समाधि स्थल से, जिसे हम कहते हैं सिमेट्री। ठीक है, ये वहां पे, यहाँ पे यूजली ऑप्शंस जो है सिमेट्री ग्राउंड भी नहीं होना चाहिए था, लेकिन क्वेश्चंस को कुछ इस तरीके से भी थोड़ा टिपिकल बनाने के लिए वो इस तरीके से भी ऑप्शंस देते हैं। So option D is the correct. Then where does the train gains speed? Train अपनी स्पीड कहाँ पे बढ़ाती है? ठीक है, सिमेट्री पे कि open country side, gas work पे कि फॉस्फोरस हिल्स पे? तो हमने देखा था ट्रेन जो है टाउन से होके गुजर के जो है कंट्री साइड पे जो है अपनी स्पीड बढ़ा लेती है। The open countryside, option two is the correct answer. Then how does the train look when gains speed? और ट्रेन किस तरीके से जो है दिखती है जब वो स्पीड बढ़ा बढ़ाती है। यहाँ पे हमको सेवेंथ क्वेश्चन क्या दिया है कि where does train gain speed, train अपनी स्पीड कहाँ पकड़ती है, तो वो हमने देखा। अब ट्रेन कैसे दिखती है जब वो अपनी स्पीड जो है बढ़ाती है, तो वो एक कॉम्बैट की तरह दिखती है कि शिप ऑन the ocean की ग्लाइडर की मोटर बोट। तो हमने देखा था कि जब वो स्पीड बढ़ाती है तो वो जो है शिप ऑन the ocean की तरह जो है समुद्र में एक शिप कैसे चलती है उस तरीके से वो दिखती है। Then ninth question, When does the train whistle, train जो है कब विसल करती है, कब उसकी साउंड जो है आती है, यानी कब वो सीटी बजाती है, ऐसा हम बोल सकते हैं। When it reaches the countryside पे पहुँचती है तब कि जब वो when she crosses the field at each curve या when she crosses the graveyard. तो ट्रेन जो है हर कर्व पे जो है विसल करते हुए जाती है, जब भी उसका मोड़ आएगा तो वो विसल करती है। ठीक है, तो ऑप्शन थर्ड जो है वो सही है। Then where does train reach at night, और रात को जो है ट्रेन कहाँ पर पहुँच जाती है? तो a city on the sea shore, a very high place on the mountains, की एडिनबर्ग की रोम। तो वो एडिनबर्ग रोम से होते गुजरते हुए जो है high places on the mountains top of the world पे जो है पहुँच जाती है। So option two is the correct. ठीक है, then what happens when the train crosses the tunnels, और जब ट्रेन जो है टनल को क्रॉस करती है तब क्या होता है? It increases the light, light बढ़ जाती है। It creates deafening noise from brakes, bolts and machinery. It moves very smoothly, it moves very slowly. तो जब वो टनल से गुजरती है तो उसकी जो है डिफेनिंग नॉइज जो है सुनाई देती है, उसकी ब्रेक्स की, उसके बोल्ट्स की, और जो उसकी मशीनरी उसमें पुटअप की गई है। Okay, so option two is the correct. Yes, अब नेक्स्ट हम देखें how does the train appear in the night when it reaches a mountainous place with burning phosphorus. Train जो है रात में किस तरीके से दिख रही थी जब वो माउंटेन प्लेस पे पहुँची थी बर्निंग फॉस्फोरस के साथ। तो ऑप्शंस देखते हैं, लाइक अ बर्निंग ट्रेन, ये तो नहीं था। लाइक अ कॉमेट हमने देखा था, बाकी के ऑप्शंस भी देख लेते हैं। Like a comet moving through flames, like a burning train moving through flames. तो हमने देखा था एक चमकदार स्टार की तरह जो है uh, वो दिख रही थी विथ फ्लेम्स। तो ऑप्शन डी थर्ड जो है वो सही है। अब यहाँ पे उन्होंने ऑप्शन जो है मिले जुले दे दिए हैं, like a comet and like a comet through flames. तो ये जो है हमारा ट्रेन में जो है उसकी भाप जो है उसी तरीके से हमें दिख रही थी, इसलिए हमने उसको ये ऑप्शन चूज किया। यदि आपके उसमें सिर्फ कमेट आएगा और कमेट के अलावा जो है और कोई ऑप्शंस नहीं है तो फिर जो है हम डायरेक्टली उसको लगा लेंगे। तो यहाँ पे उन्होंने बहुत ही नियर बाय ऑप्शंस दिए हैं बुक में, यदि वो जो है ऑप्शंस को डिफरेंशिएट करेंगे तो हम और आसानी से रिकॉग्नाइज कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन थ्री जो है वो सही है। फिर how does the train sing when it reaches the open countryside.
ट्रेन कैसे गा रही थी जब वो ओपन कंट्री साइड पहुँची थी? It sings madly like a jazz music, okay, ये देखा था हमने। It sings very slowly, it sings loudly, it sings at first slowly, then loudly and then madly like a jazz music. तो जैज म्यूजिक तो था, लेकिन कंप्लीट ऑप्शन जो है फोर्थ जो है सही दिया है कि पहले वो धीरे गा रही थी, फिर थोड़ा जोर से, और फिर जो है एक पागलपन की तरह जैज म्यूजिक का जो टाइप होता है उसकी तरह जो है वो गा रही थी। ओके, अब यहाँ पे एक चीज और हमें समझ में आ रही है एमसीक्यू में कि पूरे ऑप्शंस पढ़ना जरूरी है। यदि हमें जैज म्यूजिक दिखा और हम लगा देते कि पहला ऑप्शन तो सही है और बाकी पे नहीं जाते तो हमें नहीं पता पड़ता कि यहाँ पे भी जैज म्यूजिक के साथ उसकी और डिटेलिंग की गई है, है ना। तो पूरे ऑप्शंस पढ़ना जरूरी है, अदरवाइज यदि हम पहला ऑप्शन पढ़ेंगे और वहीं हमें ऐसा लग रहा है ये आंसर है तो हमारा आंसर गलत हो सकता है। तो इस चीज का हमें ध्यान देना है, ठीक है। Fourteenth, what is the elite meter of her wheels. यहाँ पे अगेन हर यूज किया गया है, ट्रेन को जो है शीक से डिनोट किया गया है, हर से डिनोट किया गया है। तो यहाँ पे इलीट मीटर और व्हील्स में ऑप्शंस क्या दे रहा है? The track on which the train moves, the meter which tells the speed of the train, the rhythmic movement of the wheels, the music created by the rhythmic movement of the wheels. ये elite meter for wheels किसको कहा था? जो म्यूजिक जो है उसके व्हील्स के मूवमेंट से निकल रही थी उसी को ही ये कहा गया था। तो वी तो इसका ऑप्शन फोर्थ जो है सही है, the music created by the rhythmic movement of the wheels. ठीक है, अब आते हैं फिफ्टींथ पे। What are the strange shapes? Strange shapes जो है किसके दिख रहे थे? Shape of a railway track, shape, shape of a forest, shapes created by steam and smoke and shapes of a fields. अब यहाँ पे ऑप्शन थर्ड जो है वो सही है, क्योंकि अलग-अलग शेप्स जो है उसके भाप के जो है हम में देखने को मिले हैं। ठीक है, तो थर्ड जो है वो सही है। अब यहाँ पे एक इशू ये भी आ सकता है, जब हम एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं तो उस समय एक प्रॉब्लम ये आती है कि हो सकता है हमें किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर जो है हमें नहीं समझ में आ रहा है कि इसके लिए हमें क्या टिक करना है, हम नहीं आइडेंटिफाई कर सक रहे हैं। ठीक है, जैसे हम एग्जाम्पल लें यही है, तो वहाँ पे हमें क्या करना चाहिए, जो आंसर नहीं है उसको हटाना है, तो हमको शायद हम एक्चुअल आंसर तक पहुँच पाएँगे। जैसे कि यही क्वेश्चन को हम सॉल्व करें कि हमें सपोज कि ये वाला आंसर हमें नहीं पता है, तो हम जैसे ऑप्शन डी से चालू करें कि स्ट्रेंज शेप्स किसके थे, तो शेप ऑफ फील्ड्स की बात हुई थी क्या ट्रेन में? नहीं हुई थी, तो इसको कैंसिल करेंगे। Shapes created by steam and smoke, तो भाप की बात हुई थी, तो इसको अभी हम ऑप्शन में रखेंगे। फिर शेप ऑफ फॉरेस्ट की बात हुई थी क्या? नहीं हुई थी, तो ये दो तो ऑप्शन कैंसिल हो गए। फिर तीसरा शेप ऑफ रेलवे ट्रैक, अब रेलवे ट्रैक की बात हुई थी क्या? रेलवे ट्रैक तो पैरेलल होते हैं, वो एक दूसरे से कभी जो है उसके शेप्स की कोई बात ही नहीं होती, वो सीधे रहते हैं, क्लीन शेप्स, तो ये वो भी नहीं है, तो ऑप्शन थर्ड जो है हमारा सही है। तो हम इस तरीके से भी आंसर आइडेंटिफाई कर सकते हैं जब हमें क्वेश्चन का आंसर समझ में ना आए। ठीक है, अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। What are the broad curves and parallels? Broad curves and parallels जो है किसे कहा गया था? शेप ऑफ फॉरेस्ट को कहा गया था क्या? नहीं कहा गया था। Shapes created by steam and smoke, इसे कहा गया था कि ब्रॉड कर्व्स ले रहे थे, जो उसकी भाप थी या क्या? नहीं। शेप ऑफ फील्ड्स, फील्ड्स की बात ही नहीं हुई थी। Shape of a railway track जो है ब्रॉड कर्व्स और पैरेलल्स जो है वो जा रहे थे, तो ऑप्शन जो है फोर्थ जो है वो सही है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने कुछ मल्टीपल क्वेश्चंस देखे हैं कि जो कि पोयम के ऊपर बेस्ड हैं, तो इस तरीके से क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं। कुछ अलग क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, लेकिन यदि हमें पोयम अच्छे से समझ में आ गई तो हम आसानी से सॉल्व कर लेंगे। क्वेश्चन का पैटर्न जो है कुछ इस तरीके से भी रहेगा। ठीक है, अब जो है जो पोयम लिखी है स्टीफन ने, उनके बारे में कुछ जान लेते हैं, हो सकता है आपको उससे बेस्ड जो है कुछ एमसीक्यूज आ जाए, तो एक बार जो है हम उसको भी पढ़ लेते हैं। अबाउट Stephen Spender, इनका पूरा नाम जो है Stephen Spender है और इनका ईयर दिया है 1909 से 1995, यानी ये इनका जो है birth day anniversary and death anniversary की डेट जो है, यानी हो सकता है आपसे पूछ लिया जाए कि इनका बर्थ जो है कब हुआ था, 1909 में हुआ था, डेथ जो है 1995 में हुई थी। Was a renowned English poet, ये इंग्लिश पोएट थे, essayistic and critic. He was born on February 28, 1909। यहाँ पे उन्होंने एक्चुअल डेट भी दे दी है कि 28 फरवरी को जो है इनका बर्थ हुआ था 1909 में इन लंदन इंग्लैंड। तो वैसे एक्चुअल डेट तो नहीं पूछी जानी चाहिए, बट ये डेट दी हुई है, तो यहाँ पे जो है एक क्वेश्चन तो ये बन सकता है 1909 में उनका बर्थ हुआ था और कहाँ पे, कहाँ के थे वो, लंदन इंग्लैंड, ये ज्यादा पूछा जा सकता है। Let us see. Spender was part of the generation of poet known as the thirties के ये पोएट थे और उस समय के जो फेमस थे, which included, जो फेमस उन उस समय के जो पोएट थे वो थे W H Auden and C D Lewis. Okay, He attended University College, Oxford and was deeply influenced by the literary and intellectual circus of his time. और ये जो है ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में जो है उन्होंने पढ़ाई की है एंड वो किससे इन्फ्लुएंस थे, इंटेलेक्चुअल सर्कस, यानी हमेशा जो है आसपास जो है इंटेलेक्चुअल लोगों के साथ वो घिरे रहते थे। Throughout his life Spender was actively involved in political and social causes. वो अपनी लाइफ में पॉलिटिकली एंड सोशल कॉज के लिए हमेशा जो है एक्टिव रहते थे और उन्होंने सोशल कॉज के ऊपर बोले, यानी सोसाइटियल बेस्ड सोशल कॉज लिख देते हैं, और दूसरा जो है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशंस पे बहुत सारी पोएम्स लिखी है। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। ओके, आगे बढ़ते हैं। पर्टिकुलरली उनका जो पॉलिटिकली और सोशल वे दिखने को मिला वो कब, during the Spanish civil war जब हुआ था और वर्ल्ड वॉर सेकेंड हुआ था। Okay, he served as a fire fighter during the London Bliss and worked as a cultural ambassador for the British Council के लिए उन्होंने as a cultural ambassador way में भी वर्क किया, यानी वो सोसाइटी के प्रति बहुत ही सतर्क थे। As a poet Spender's work often explore the themes of love. जैसे हम देखें तो स्प्लेंडर ने किन किन चीजों पे जो है अपना काम जो है दर्शाया है पोयम के वे में, तो उनकी थीम यूजली रहती थी लव, एलिनेशन और सोशल जस्टिस के ऊपर वो पोयम बनाते थे। His poetry was marked by its clarity, emotional depth and empathy for human condition. Human के लिए जो है उनकी पोएट्री में ये चीज दिखती थी कि वो उनकी जो क्लैरिटी थी थॉट्स के प्रति, जो इमोशनल डेप्थ थी, है ना, एक एम्पैथी का भाव जो है, उनका मनोभाव जो है, ये बहुत अच्छे से शो करता था इन द पोएट्री। और जैसे कि हमने ये वाली पोएट्री जो The Express है उसमें भी हमने देखा कि किस तरीके से उन्होंने एक ट्रेन की जर्नी की ब्यूटी को जो है एक्सप्लेन किया है, यानी उनकी वो डेप्थ जो है कितनी और कितनी क्लैरिटी के साथ उन्होंने एक्सप्लेन किया है, तो ये हम बिल्कुल कह सकते हैं। Aside from his poetic achievements, poetic achievements के अलावा यदि हम बात करें तो Splendor was, sorry, Spender was a successful editor and translator. और स्पेंडर जो थे एडिटर थे और ट्रांसलेटर थे। अगर एमसीक्यू आता है कि स्पेंडर कौन थे और पोएट उसमें नहीं आता है ऑप्शन में, और आपको ये ऑप्शन दिखता है कि वो एडिटर थे, ट्रांसलेटर थे, तो आप इसको टिक करके आना। He received numerous accolades during his lifetime and his literary contribution continue to be celebrated. और उन्हें बहुत सारे अचीवमेंट से नवाजा गया था। And appreciated long after his death on July 16, 1995. और उनकी डेथ के बाद भी जो है इसे जो है अप्रिशिएट किया गया था। और इनकी डेथ कब हुई थी? इन द ईयर 1995 और सिक्सटींथ जुलाई डेट भी दी हुई है। तो ये कुछ चीजें हैं जो पोएट से रिलेटेड हैं, maybe it can be asked in the MCQ forms, तो ये आप जान लीजिए, ठीक है। यहाँ पे हमने पोयम देखी The Express स्टीफन के द्वारा, अ, Stephen Spender के द्वारा, जो कि बहुत ही खूबसूरत पोयम है रिगार्डिंग द ट्रेन जर्नी और उसकी जो यात्रा होती है तो उसके पीछे क्या थॉट्स थे, क्या इमेजिनेशंस थी, क्या ड्रीम्स थी पोएट की, वो उसने एक्सप्लेन की है, ठीक है। तो इसको आप पढ़िए, यदि कोई डाउट है तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। और फिर जो है हम नेक्स्ट चैप्टर जो है, अ, में मिलते हैं। With this thank you for the session.